आज अगर पूरी वीडियो देख लिए ना गेर चेंज करने के लिए जो दिखते आती है ना वो दिखत कभी आने होले नहीं है इस वीडियो के एंड तक आप सीख जाओगे गेर कैसे चेंज करना है तो चलिए शुरू करते हैं एक्सेसाइज बताऊंगा गेर की और एक्सेसाइज बताऊंगा क्लच एक्सलेटर ब्रेक की तो नमस्ते दोस्तों ड्राइवी तविलाच्चना में फिरेक बार सौगत है तो दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है बिगनस भाईयों के लिए जो नहीं नहीं गाड़ी सिख वीडियो को ध्यान से देखना है तो दोस्तों आज जानने वाले है वाव टू चेंज गेर परफेक्टली तो गेर कैसे चेंज करते हैं नहीं गाड़ी सिखने वाले के लिए कंफूजन यह रहता है कि गेर डालू या आगे देखू गाड़ी चलाओ या गेर चेंज करू तरने होझा तो दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखना है शेर करना है सब्सक्राइब करना थो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो भा हैं के लिए जो नही महीं गाड़ी ची उन के लिए उनके लिए तो mostly्तों सारे गाड़ीों में सेम फूचर रहता है गेर का डाराम ऐस टालना होता है कुछ गाड़ीयों में उपर से नीचे ऐसे प्रेस कर के आगे करके ऐसे डालना होते हैं और दोस्तों हूसरी धाइडियों से अगराम होते हैं तो डूस्तों अभी मैं बताने वाला smoothly gear कैसे change करते हैं सबसे पहले दोस्तों अपन exercise करना पड़ता है आप एक काम करो नहीं भाई लोग नए बिगनर्स आपको क्या करना है गाड़ी start ना करके शुरुआत में आपको क्या करना है exercise करना है बंद गाड़ी में क्लच दबाना है देखो मैं क्लच दबाके और आपको ये गेर चेंज करके थोड़ा सा exercise करो प्रैक्टिस करो बंद गाड़ी में इतना याद रखना है बंद गाड़ी में क्लच दबाके गेर चेंज करके प्रैक्टिस करना होता है आपको तो दोस्तों देखिए शुरुआत मे का सिरह आपको करना क्या है मैं बताता हूं दैन से वीडियो को देखना है दोस्तों कि लच को पूरा दपाना है फिर Biz गेर क्या तर पाना है कि यह नाइसचे में रहता है राइट और लेफ्ट में जाता है तो दोस्तों तो दबा दिया आपने अभी इसको लेफ्ट करके आगे प्रेस करना फिर्स गिर लग गया अभी अपनी गाड़ी बंद है कि प्रैक्टिस में बिगनस यही प्रैक्टिस पहले करना है शुरुवात में कि आपको ऐसे और याद रखना है एक्स लेटर यूज और अपनी जो पैर की एडिया ना नीचे रखना है और पंजे से यूज करना है ऐसे मैं दिखा रहा हूं आप देखिए द्यान से ऐसे ऐसे दबाना है और एक्सलेटर और ब्रेक के लिए राइट लेग यूज होता है तो देखिए एक्सलेटर ऐसे ऐसे थोड़ा सा दबाना है फिर समझो एक्सलेटर का काम हो गया है थोड़ा सा कहीं रुखना है तो अपनको य दलने के लिए अपन क्या करते हैं एक्स लेटर दबा रहा रहे आभी आपन रॉनिंग में है तो एक्स लेटर रीलीस कर दो फिर क्लश पूरा दबाओ फिर second gear डालने के लिए इधर gear के तरफ आना है अच गयं देख़े अभी इसको न्यू Krill करना है फिर left करना है फिर second gear डालना है तो क्या होता है दोस्तों यह practice बंद गाड़ी में कुछ दिन करो दो तिन दिन देखो यह second में डाल दिया फिर से clutch के तरफ आना है clutch को release कर दो हलका accelerator दो यह practice करना है यह practice के लिए बता रहो आपको फिर एक्सलेटर दे रहे फिर अपनको अभी third डालना है third के लिए अपनको आना है फिर clutch दबाना है फिर इधर gear के तरफ आना है second gear में है अभी तो neutral कर दो फिर आगे कर दो यह हो गया third gear फिर third में है अभी अपनी गाड़ी के running minimum 30 अबो चाहिए third gear के लिए second gear के लिए 20 अबो चाहिए और first gear में 0 to 10 चाहिए तो ऐसा होता है अभी 30 के आसपास अपन running में चल रहे समझके third gear डाल चुके है फिर clutch release कर दो फिर एक्सलेटर दो फिर एक्सलेटर दे रहे है अभी running में है गाड़ी समझने का फिर एक्सलेटर release fourth gear डालना है एक्सलेटर छोड़ दिया clutch पूरा दबाया फिर gear के तरफ आया अभी third में है clutch दबाया हो आए अपना clutch दबाया हुआ है अभी third में से fourth आने के लिए simply आपको neutral करना है फिर fourth डाल देना है फिर clutch के तरफ आना है फिर clutch छोड़ना है और एक्सलेटर हलका सा देना है एक्सलेटर को ज़्यादा यूज नहीं करना है क्योंकि गाड़ी रेनिंग लेती है रेनिंग में जब होंगे तब के बात कर रहा हूँ क्योंकि practice exercise कर रहे है आपना भी तो practice के लिए यह काफी है ऐसे दबा सकते हो तो practice ऐसा करना है clutch दबाओ एक्सलेटर दबाओ clutch दबाओ एक्सलेटर दबाओ फिर clutch दबाने के बाद gears डाल के practice करना है दोस्तों कुछ लोगों को ऐसा लगता होगा कि running गाड़ी में जब अपनी गाड़ी समझो running में है तो first gear से अपन 50 gear में आ सकते है क्या या 50 gear में से second आ सकते है क्या तो second आ सकते हो आ क्योंकि यह two wheeler जैसा नहीं है two wheeler में ऐसा होता है fourth में होंगे तो first में आने के लिए अपन को third two करके ही आना पड़ता है यहां पर ऐसा नहीं होता है four wheeler में अभी अपन फिप्ट में है तो अपनी गाड़ी 60-40 50-60 के आसपास running रहती है तो क्या होता है समझो आगे गतिरोद कोई breaker आया या गाड़ी आई तो अपन है fifth में चल रहे है या fourth में चल रहे है तो running को देखना है 30 20 के आसपास आ गई तो अपन तो है fifth या fourth gear में तो अपन क्लस्ट को पूरा दबाना है accelerator का पैर पूरा हटा देना है इसे और simply आपन fifth में है तो neutral कर देना है simple left करके second में आ सकते हो दोस्तों कोई दिक्कत ने बट second में आने के लिए 20 के आसपास running रहनी चाहिए यह याद रखना है दोस्तों ठीक है दोस्तों तो यह हो गया gear के बारे में और कुछ लोगों को लगता होगा कि गाड़ी जब running में होती है तब reverse gear लगता है क्या reverse gear नहीं लगता दोस्तों reverse gear क फंडा भूल जाए क्योंकि जब गाड़ी रुकी होती है तब ही reverse gear लग सकता है क्योंकि क्या होता है जब आपन समझो third gear में है आपको डालना है fourth तो fourth डालते समय क्या क्या होता है कुछ लोगों का ऐसे हाथ जाता है कुछ लोग ऐसे करते तो यह आवाज करेगा खर करके नहीं लगता डरने की कोई बात नहीं है तो दोस्तों वीडियो में जो भी बताया आपकी जानकारी के लिए बताया नए बिगनर्स नए जो सीखने वाले लोग है पहले घर पर प्रैक्टिस करो फिर रोड पे निकलो और कोई अगर दूसरी जानकारी चाहिए तो कमेट में लिख सकते हो दोस्तों और मेरे वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेर सब्सक्राइब कीजिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में